Subscribe करें Modern Teach YouTube channel को और इस बेल आइकन पर क्लिक करके आल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर ले ताकि आपको सभी प्रकार के लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके।
दोस्तों चलिए federalism को जान लेते हैं, या किस प्रकार से कैसे कैसे इसमें क्या चीज़ें हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले आप देखेंगे कि जो federalism होता है वो यहाँ पर federalism किस प्रकार से आता है। federalism एक क्या है, ये गवर्नेंस का टाइप है। यहाँ पर in general government are classified two types of, ठीक है, यानी कि जो भी अगर आप कोई भी देश आप ले लीजिए, चाहे India फ्रांस जो भी देख लीजिए, वहाँ पर दो टाइप से मतलब सिस्टम वर्क करती है। फर्स्ट टाइप उसका हो गया यूनिलेटरल सिस्टम, यूनिलेटरी सिस्टम जिसको हम लोग बोलते हैं, यूनिलेटरल भी उसको बोला जाता है। सेकेंड है अब फेडरल सिस्टम, ठीक है, यूनिलेटरल और फेडरल ये दो ही ऐसे टाइप हैं जिनको रन किया जाता है। एक तीसरा भी टाइप है जिसको हम आगे बताएंगे, लेकिन ज़्यादातर जो भी कंट्रीज़ हैं वह इन्हीं दोनों जो भी सिस्टम है उनको फॉलो करती है। कोई यूनिलेटरल सिस्टम को फॉलो करके अपना सिस्टम रन करता है, अपने कंट्री को रन करता है, कोई अपना फेडरल सिस्टम मतलब फॉलो करके federalism को मतलब मानते हुए वो अपना कंट्री को रन करता है। तो यही केवल दो सिस्टम है जिसके जरिए गवर्नेंस किया जाता है अपने कंट्री में, ठीक है। तो यही इसके अंतर्गत आता है। जो कंट्री फेडरल सिस्टम को अप्लाई करेंगे अपने देश में, उस कंट्री को हम बोलेंगे federalism, ठीक है। कौन किसको federalism बोला जाएगा? जिस कंट्री ने अपने देश में फेडरल सिस्टम को अप्लाई किया है अपने देश के लोगों के लिए, उस कंट्री को बोला जाएगा federalism, ठीक है। तो अभी आपने समझ लिया कि federalism क्या होता है, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा सा इसके बीच में डिवीजन को समझ लेते हैं, विभाजन को समझ लेते हैं, ताकि आप मतलब कि आगे जब भी आप पढ़ें federalism और यूनिलेटरल में क्या डिफरेंस है, ये बहुत ही स्मॉल फॉर्म में है, आगे इसके बीच में और भी ज़्यादा डिफरेंस है उसको हम समझेंगे। ये एक बहुत ही मतलब लोएस्ट आप डिफिनीशन आप समझ लीजिए, एक डिफिनीशन के अंतर्गत ये चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो डिफिनीशन के अंतर्गत आप देख लीजिए, जैसे कि यूनिलेटरल में government में आप देखेंगे कि इसमें क्या होता है, मेन पावरफुल क्या होता है, वो नेशनल government होता है, मतलब कि केवल सेंट्रल रहेगा उसमें, केवल सेंट्रल रहेगा, वही सभी पावर मतलब उसके पास रहेगा, वो जिसको जो भी देना चाहे पावर दे सकता है, नहीं देना चाहे मत दे, वो अपना जैसे काम करना चाहे कर सकता है, मतलब सेंट्रल ही उसमें केवल रहेगा। जबकि फेडरल सिस्टम में यहाँ पर क्या होगा, एक नेशनल होगा, ठीक है, एक नेशनल government होगा जिसको हम सेंटर बोलते हैं, नेशनल government को हम यहाँ पर सेंटर बोलते हैं, सेंट्रल government, और सेकेंड होगा स्टेट government, ठीक है। तो यहाँ पर आप नेशनल government में को भी देखेंगे India में, और सेंट स्टेट government को भी देखेंगे। नेशनल में आप देखेंगे जहाँ पर मोदी जी वहाँ पे रहते हैं, ठीक है, वो अपना नेशनल की सभी चीज़ें देखते हैं, उनके जरिए शासन की जाती है। और स्टेट में आप देखेंगे जैसे कि आप यूपी से हैं तो यहाँ पर योगी जी सब सब चीज़ें देख रहे हैं, तो इस प्रकार से, ठीक है। सेकेंड पॉइंट इसमें यह कहा गया है कि state government derive their power from the national government, मतलब कि स्टेट government को जो भी पावर अगर ये नेशनल government देना चाहे तो दे सकता है। जैसे कि इसमें क्या है, नेशनल, इसमें सेंटर वाले में क्या है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसमें अगर वो देना चाहे तो दे सकता है, बट यहाँ पर हमारे India में या फिर आप federalism में ऐसा नहीं होता है। इसमें क्या होता है, इसमें कॉन्स्टिट्यूशन के जरिए दोनों में डिवीज़न कर दिया जाता है पावर का, ठीक है, दोनों में पावर का डिवीजन कर दिया जाता है कि आपके पास ये ये राइट है, आपके पास ये ये राइट है, आपको ये ये काम करना पड़ेगा, इनको ये ये काम करना पड़ेगा, मतलब कि किनको, स्टेट को और सेंटर को, ठीक है। उनको बोल दिया जाएगा सेंटर को आप देखिए, मतलब कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट जो भी आयात निर्यात हो रहा है उसको देखिए, मतलब सेंटर को, और स्टेट को बोल दिया जाएगा कि भाई आप अपने लोकल के जो भी दंगे फसाद हैं, साथ में पुलिस हैं, ठीक है, साथ में वहाँ की रूल रेगुलेशन है उसको आप देखिए। तो इस प्रकार की चीज़ें। तो यहाँ पर आप देखेंगे यूनिलेटरल government में जैसे कुछ देश हैं जो कि यूनिलेटरल फॉर्म ऑफ मतलब गवर्नेंस को फॉलो अप करते हैं, जो कि यहाँ पर एग्जांपल में आपको दिखाए गए हैं, ब्रिटिश, फ्रांस, जापान, चीन, इटली। और यहाँ पर इसमें थर्ड पॉइंट में बात ये कही गई है कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप लोगों ने देखा नेशनल government होता है, साथ में स्टेट government होता है। अब इनको कंट्रोल करने के लिए एक होता है रिप्रेजेंटेटिव जुरिस्डिक्शन, ठीक है। रिप्रेजेंटेटिव जुरिस्डिक्शन क्या करता है, अगर कोई भी कानून आया, कोई स्टेट, कोई मतलब कि मतलब कि कोई सेंट्रल सही से काम नहीं कर रहा है, तो उनके वो क्या करता है, वो उनको बताता है कि ये काम करिए, ऐसा करिए, वैसा करिए, जो भी है वो अपना उनको राइट को हमेशा याद दिलाता रहता है। अगर कोई गलत कानून बनाता है, गलत तरीके से शासन करता है, तो वो कॉन्स्टिट्यूशन को, मतलब कि विधि को, जो भी लॉ है उसको याद दिला कर बोलता है कि भाई ये देखिए ऐसा ऐसा लिखा है, इसके अंतर्गत आपको कार्य करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये रिप्रेजेंटेटिव करता है अपने मतलब लॉ को हमेशा मतलब सुप्रीम की तरफ ले जाता है, ठीक है। और यहाँ पर आप कुछ देखेंगे जैसे कि यहाँ पर आप जानते हैं federalism को अपनाने वाले कुछ देश हैं, स्विट्ज़रलैंड है, यूनाइटेड स्टेट है, ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है, रसिया है, ऐसे कुछ फेडरल स्टेट हैं। तो ये भी बहुत ही छोटे फॉर्म में आपने federalism, फेडरल और यूनिलेटरी government का आपने वो देखा, मतलब कि डिस्क्रिमिनेशन देखा, उसके बीच में क्या मतलब भिन्नताएँ थी वो देखा। अब, अब, अब आपके मन में ये ज़रूर क्वेश्चन आया होगा कि भारत क्यों federalism को फॉलो करता है, क्यों वो यूनिलेटरी फॉर्म ऑफ government को फॉलो नहीं करता। तो इसका दो रीज़न है। फर्स्ट है यहाँ पर जो भी जियो जियोग्राफिकल जो भी मतलब कि चीज़ें हैं, यहाँ पर आप देखेंगे कि कहीं पर रेत है, कहीं पर पहाड़ है, और काफ़ी लोग मतलब कि यहाँ पर आप देखेंगे कि कहाँ मतलब यहाँ पर भाषाओं में भी भिन्नताएँ हैं, लोगों में भी भिन्नताएँ हैं, कहीं के लोग कुछ बोलते हैं, कहीं के लोग कुछ बोलते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट में यही कहा गया है कि यहाँ पर जो भी है वो क्या भिन्नताएँ हैं, यहाँ पर जियोग्राफिकल डिफरेंस है, ठीक है। यहाँ पर हमारे भारत में जियोग्राफिकल डिफरेंस है। सेकंड में बात यही कहा गया है कि यहाँ पर सामाजिक और सांस्कृतिक विविधताएं हैं, इसके कारण जो federalism सिस्टम है वो यहाँ पर ज़रूरत होता है। इसके कारण इसको मतलब भारत को गवर्न करने के लिए federalism सिस्टम इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि यहाँ पर जियोग्राफिकल और सोशियो और कल्चरल भिन्नताएं हैं। तो चलिए अब हम लोग फेडरल government और यूनिलेटरल government के जो यूनिलेटरी government है उनके बीच में एक थोड़ा सा ब्रीफ में ब्रीफ में देख लेते हैं कि क्या इनके बीच में डिफरेंस है, क्योंकि इनको आपको देखना ज़रूरी है, क्योंकि आपकी तभी कॉन्सेंट है, जो भी सभी चीज़ें हैं वो क्लियर होंगी, तभी आप अच्छे तरीके से समझ पाएंगे क्या फेडरल गवर्नेंस में क्या-क्या चीज़ें होती हैं और यूनिलेटरल गवर्नेंस में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट में आप देखेंगे जो फेडरल गवर्नमेंट होता है उसमें डुअल गवर्नमेंट होता है, डुअल गवर्नमेंट सिस्टम होता है। मतलब कि जैसे कि आप भारत को ही पकड़ लीजिए, अब यहाँ पर हमारा हम लोगों का फेडरल मतलब गवर्नेंस है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो हमारा सेंट्रल है उसके पास दो चीज़ें हैं। दो चीज़ें क्या क्या हैं, एक लोकसभा है, एक राज्यसभा है। उसके बाद में कौन आता है, उसके बाद में राष्ट्रपति आते हैं, ठीक है। तो ये फर्स्ट हो गया। यहाँ पे मतलब सेंट्रल में ये दो चीज़ें हैं, कौन सा, एक लोकसभा एक राज्यसभा। और उसके नीचे आप आ जाएंगे तो स्टेट है, स्टेट में भी क्या है, विधान परिषद विधानमंडल, ठीक है। तो एक तो स्टेट की मतलब सभी चीज़ें हो गई और उसके बाद में सेंट्रल की सभी चीज़ें हो गई। तो स्टेट अपना अलग तरीके से कार्य करता है अपने स्टेट को लोगों के लिए, और यहाँ पर मतलब कि राज्यपाल हो जाते हैं, वहाँ पर राष्ट्रपति होते हैं। तो ये डुअल गवर्नमेंट होता है, मतलब कि स्टेट भाई अपना स्टेट की तरफ अपना कार्य करेंगे और जो भी सेंट्रल है वो अपना सेंट्रल को केवल देखेगा, सेंट्रल के अंतर्गत सभी चीज़ों को देखेगा, इस तरीके की है। तो मतलब कि एक तो स्टेट अपना गवर्नेंस कर रहा है अपने लोगों के, उसके ऊपर क्या आ जाता है, मतलब कि सेंट्रल आ जाता है, ठीक है। फर्स्ट तो स्टेट गवर्नमेंट करता है, उसके ऊपर फिर क्या जाता है, सेंट्रल आता है कि भाई तुम क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो, उसके बाद वो देखता है। जबकि यहाँ पर यूनिलेटरल में सिंगल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होता है, सिंगल गवर्नमेंट होता है, जो कि मतलब सेंट्रल केवल होता है, ठीक है। सेकंड है फेडरल कंट्री में आप देखेंगे कि यहाँ पर रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होता है, जबकि उसमें हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, ठीक है। यूनिलेटरल में यूनिलेटरल जो भी गवर्नमेंट है उसमें हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। थर्ड में आप देखेंगे कि इसमें डिवीजन ऑफ पावर, यहाँ पर जो डिवीजन ऑफ पावर होता है मतलब कि सेंट्रल और स्टेट के बीच में, जैसा कि मैंने आपको इसके बारे में बता दिया, यहाँ पर कोई डिवीजन ऑफ पावर नहीं होता, यानी कि यहाँ पर सेंट्रल मोस्ट पावरफुल होता है, वही सब चीज़ें देखता है। और फोर्थ है सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, और हम लोगों के जो भी फेडरल फेडरल गवर्नमेंट है उसमें हमेशा लॉ को हमेशा सुप्रीमेसी पावर माना जाता है, यानी कि वही मुख्य दृष्टिकोण में लेते हुए सभी कार्य किया जाता है। जबकि यहाँ पर ऐसा हो भी सकता है, कॉन्स्टिट्यूशन में भी सुप्रीमेसी हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल भी दिए हैं, जैसे सुप्रीमेसी जापान में है और ब्रिटेन में नहीं है, ठीक है, यहाँ पर एग्जाम्पल दिए गए हैं, ठीक है। फिफ्थ है रिगिड, मतलब कि कठोर कॉन्स्टिट्यूशन है। हमारा जो भी भारत का जो भी संविधान है आप देखेंगे काफ़ी कठोर है, कठोर रूप से वो कार्य करता है और उसी को सुप्रीमेसी के तौर पर लेकर के आगे हमेशा की तरफ बढ़ा जाता है। और यहाँ पर हो भी सकता है, ठीक है, वो हो भी सकता है, मतलब कठोर हो भी सकता है और यहाँ पर फ्लेक्सिबल भी हो सकता है, ये भी बातें ध्यान रखनी है। सिक्स पॉइंट में इंडिपेंडेंट जुडिशरी, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भारत में जो भी जुडिशरी सिस्टम है वो आप आपस में इंडिपेंडेंट है, यानी कि उसको किसी की सहारे की ज़रूरत नहीं है, वो खुद से अपना वर्क करती है और डरती नहीं है, इस प्रकार से काम करती है। जबकि वहाँ पर हो भी सकता है जुडिशरी में भी इंडिपेंडेंट और नॉट, मतलब नहीं भी हो सकता है। और साथ में ये बिकेमरल लेजिस्लेचर, यानी कि यहाँ पर दोहरी लेजिस्लेचर होती है। जैसे कि मैंने आपको बताया, जो भी सेंट्रल में क्या होती है, सेंट्रल का एक अलग राज्यसभा लोकसभा हो जाता है और स्टेट में विधान परिषद, विधानमंडल साथ में, ठीक है, ये सब चीज़ें हो जाती हैं। वहाँ पे हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, क्योंकि वो जब ऑर्डर देंगे कि भाई तुम बना सकते हो स्टेट वाले को तो वो बनाएंगे, नहीं, नहीं बोलेंगे तो नहीं बनाएंगे, ऐसी चीज़ें हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने I hope समझ लिया होगा कि फेडरल सिस्टम और यूनिलेटरल सिस्टम में क्या मेन और एक्चुअल डिफरेंस है, वो आप लोगों ने समझ लिया होगा। अब हम लोग जानेंगे कि ये इसके अलावा भी एक और सिस्टम होता है जो कि अभी फॉर्म में नहीं है, मतलब कि अभी वो चल नहीं रही है, लेकिन एक और भी सिस्टम होता है जो कि आप मतलब आपको जानना ज़रूरी है, ठीक है। ये कौन सा सिस्टम होता है वो आप देखेंगे। जैसे कि यहाँ पर आप ग्राफ में देखिएगा, यहाँ पे ग्राफ में आप देखेंगे फर्स्ट है फेडरल सिस्टम। फेडरल सिस्टम में हम आप, मैंने आपको क्या बताया कि दो गवर्नेंस होती है, फर्स्ट है नेशनल गवर्नमेंट, ठीक है, सेकेंड है स्टेट गवर्नमेंट। ये दोनों आपस में मिलते हुए फिर जाके क्या करती हैं, पीपल के ऊपर गवर्न करती हैं, ठीक है। स्टेट भी इस पर करता है, उसके ऊपर से ये करती है हमारी नेशनल गवर्नमेंट। जबकि आप यूनिलेटरल सिस्टम में आप देखेंगे कि यहाँ पर जो नेशनल होती है वो बिना स्टेट की हेल्प लिए डायरेक्ट पीपल के ऊपर, लोगों के ऊपर डायरेक्ट गवर्नमेंट मतलब गवर्नेंस करती है, उन लोगों को डायरेक्ट शासन के अंतर्गत लेती है, ठीक है। जबकि यहाँ पर आप जो भी फेडरल सिस्टम है, सॉरी, एक जो नया सिस्टम है, नया गवर्नेंस का जो भी सिस्टम है, इसको बोला जाता है कन्फेडरेशन। ये इसमें क्या होता है, इसमें स्टेट जो होती है, ठीक है, स्टेट क्या करती है, स्टेट मतलब यहाँ पर मोस्ट पावरफुल होती है, उसके बाद में उसके ऊपर स्टेट के ऊपर सेंट्रल होता है, बट वो, वो उसके साथ मिलकर पीपल के ऊपर गवर्न नहीं करता। यहाँ पर स्टेट ही मेन पावरफुल होते हुए पीपल लोगों के ऊपर गवर्नमेंट करती है, ठीक है। अब आपने समझ लिया होगा कि ये कन्फेडरेशन क्या है, इसमें स्टेट मेन पावरफुल होता है, जबकि यहाँ पर फेडरल में इसमें कौन सा पावरफुल हो जाता है, हमारा नेशनल गवर्नमेंट यानी कि सेंट्रल पावरफुल हो जाता है, स्टेट कन्फेडरेशन में स्टेट पावरफुल हो जाता है। यही एक छोटा सा इसमें डिफरेंस है। और इस, इसका तो वैसे पे ज़्यादातर एग्जाम एग्जाम में पूछा नहीं जाता, लेकिन इसको आपको जानना ज़रूरी है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग पर, मतलब चलते हैं, अब देखते हैं कि जो भी फेडरल सिस्टम है कि उसका क्या हम लोगों के मतलब कि हम लोगों के India में कौन से ऐसे गुण हैं जो कि federalism को दर्शाते हैं, फेडरल को सिस्टम को दर्शाते हैं, ठीक है। फर्स्ट यहाँ पर आप देखेंगे वो क्या है, डुअल पॉलिटी। डुअल पॉलिटी मतलब कि फर्स्ट यहाँ पर आप देखेंगे स्टेट गवर्नमेंट है, उसके बाद में बीच में क्या होता है हमारा यूनियन गवर्नमेंट। स्टेट गवर्नमेंट अपने स्टेट के ऊपर, ठीक है, अपने स्टेट के अंतर्गत शासन करता है, उसके बाद में यूनियन गवर्नमेंट उन सभी के ऊपर अपना बीच में रह करके शासन व्यवस्था को देखता है। तो इससे आप कह सकते हैं हमारा जो मतलब कि India है एक डुअल पॉलिटी सिस्टम को मतलब लेकर के वर्क करता है, ठीक है। और यहाँ पर आप एक इसके अंतर्गत आप देखेंगे जैसे कि सार्वभौमिक यहाँ पर शक्तियों का भी विभाजन है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से शक्तियों का विभाजन मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि यूनियन को कौन-कौन सा पावर दिया गया है, यूनियन को माने कि सेंट्रल को कौन-कौन सा पावर दिया गया है। सेंट्रल को पावर ये दिया गया है कि भैया कि आप नेशनल इम्पोर्टेंस लाइक डिफेंस को लेकर के, ठीक है, उसको आप कानून बनाइए, साथ में फॉरेन अफेयर्स को लेकर आप कानून बना सकते हैं, साथ में करेंसी को लेकर के, साथ में कम्युनिकेशन एंड सो ऑन, मतलब और भी चीज़ें को लेकर के वो कानून बना सकता है, ठीक है। तो मतलब कि जो भी यूनियन, मतलब जो भी हमारा सेंटर है उसको बता दिया गया है कि भाई आप जैसे कि आप नेशनल और डिफेंस को लेकर के आप कानून बना सकते हैं, फॉरेन, फॉरेन अफेयर्स को लेकर बना सकते हैं, सम, मतलब जो भी कानून है, साथ में करेंसी पैसा रुपया को लेकर बना सकते हैं, साथ में कम्युनिकेशन किस प्रकार से किया जाए उसको लेकर के आप मतलब कानून बना सकते हैं। आगे आपको बताएंगे कि कितने कितने चीज़ों को लेकर के किसको बताया गया है कि आप इतना मतलब कि काम कर सकते हैं, इतने टॉपिक भी बताए गए हैं कि इन इन टॉपिक को लेकर के आप बना सकते हैं, इन इन टॉपिक को लेकर के स्टेट बनाएगा, ठीक है। स्टेट को भी कुछ आप ये एग्जांपल जस्ट है कि या जिससे आपको एक आइडिया हो जाए कि कौन-कौन से ऐसे टॉपिक आ जाते हैं जो कि मतलब कि यूनियन के अंतर्गत आते हैं और कौन-कौन से ऐसे टॉपिक आ जाते हैं जो कि स्टेट के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पर आप स्टेट के अंतर्गत कुछ आप मतलब टॉपिक आप देख सकते हैं, जैसे कि, अ, फर्स्ट हो गया regional and local importance like public order, public order मत को लेकर के वो कानून बना सकते हैं। साथ में जो भी कृषि हो रहा है उनके देश मतलब उनके राज्य में, उनको लेकर के वो अलग-अलग अपना कानून बना सकते हैं। साथ में हेल्थ को मैनेज करने के लिए वो अपना कानून बना सकते हैं। साथ में लोकल गवर्नमेंट मतलब कि पुलिस वुलिस को वो स्टेट वाले स्टेट गवर्नमेंट अपना कंट्रोल कर सकती है, ठीक है, और उसको लेकर के वो अपना कानून बना सकती है। तो ये जो पावर है वो स्टेट को मिला है इन सब चीज़ों को लेकर के बनाने का, और ये जो पावर है वो सेंट्रल को मिला है। इसमें कुछ मतलब पॉइंट है कि भाई आप इतने को लेकर के बना सकते हैं, इतने मतलब कि इतने टॉपिक को लेकर बना सकते हैं, जो कि हम आगे अभी देखने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे कि भारत में क्या है, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे भारत, हमारा जो भारत है वो सबसे बड़ा, ठीक है, एक लंबा लेंदी, लेंदी रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। यही बात है, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन का भी ये गुण दर्शाता है, जिससे ये federalism के अंतर्गत आता है। साथ में ये रिगिड कॉन्स्टिट्यूशन है, यानी कि कठोर थोड़ा सा संविधान है, और यहाँ पर थोड़ा सा मतलब जो अमेंडमेंट करने की चीज़ें होती है, जो भी अमेंडमेंट का प्रोसेस होता है, अगर किसी संविधान में संशोधन करना हुआ तो वो थोड़ा सा कठिन होता है, ठीक है। और कठिन इसलिए होता है क्योंकि उसको लोकसभा राज्यसभा से पारित करवाना होता है। अप्रूवल, देखिए यहाँ पर approval of half of the state legislature, ठीक है। यहाँ पर लोकसभा और राज्यसभा स्पेशल मेजॉरिटी को लेते हुए तभी आपका जाके अमेंडमेंट होगा। तो इसके बारे में I hope आप जानते होंगे। हम यहाँ पर पॉइंट को कवर अप कर रहे हैं बहुत ही ईजिली इन सब चीज़ों को, ताकि इन सब पॉइंट को जल्दी ख़त्म किया जा सके। साथ में यहाँ पर इंडिपेंडेंट जुडिशरी सिस्टम होता है, जैसा कि आप जानते हैं, मैंने आपको बताया कि किस, कि किस प्रकार से इंडिपेंडेंट जुडिशरी सिस्टम हमारा वर्क करता है, ठीक है। यहाँ पर मतलब कि one to protect supremacy of the constitution by Exercising the power of judicial review. तो यहाँ पर हम लोगों के जो भी मतलब कि जजेस हैं, जो भी हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट है, उनको जुडिशियल रिव्यू का पावर दिया गया है कि अगर कोई संविधान, कोई भी आर्टिकल जो कि किसी भी मतलब कि मतलब कि हमारे मौलिक अधिकार या फिर किसी और भी अधिकार का हनन करता है या फिर जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको लेकर खिलवाड़ करता है तो उसको वो कैंसिल कर देते हैं। तो यही है कि यहाँ पर इंडिपेंडेंट जुडिशरी सिस्टम है और वो कोई भी संविधान, कोई भी संशोधन को वो अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन या फिर हमारे मतलब किसी भी बेसिक स्ट्रक्चर के साथ खिलवाड़ करता है तो वो उसको कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है। सेकेंड यहाँ पर to settle the disputes between central and state between the state, यानी कि जैसे कि स्टेट और सेंट्रल को लेकर के कोई झगड़ा हो जाता है तो उसको सेटल यहाँ पर क्या कर देती है हमारा जुडिशियल सिस्टम, उसको सेट कर देती है भाई आप ये काम करिए, आप ये काम करिए, और जो भी दोनों के बीच में कन्फ्यूज़न होता है वो संविधान को रिव्यू करके उसको समझ करके बाद में उनको बता दिया जाता है कि जिससे बीच में उन लोगों की झगड़ा और लफड़ा उत्पन्न नहीं होता है। तो यहाँ पर इंडिपेंडेंट जुडिशरी सिस्टम हो गया। सेकेंड है सुप्रीमेसी ऑफ the constitution, यानी कि जो मतलब कि हमारे जो संविधान है उसको हमेशा सुप्रीमेसी माना जाता है। अगर वो अगर कोई फॉलो नहीं करता है तो वहाँ पर उसको सज़ा दे दिया जाता है, जैसे कि आप सब जानते हैं, आप सब जानते हैं। The constitution is the supremacy law of land, so the law enacted by the central and the state must conform to its provision, otherwise the constitution has a check on. ठीक है, यहाँ पर जुडिशियल वही रिव्यू का पावर है। Supreme court, high court can declare law. अगर कोई भी लॉ अगर गलती है या फिर मतलब कि रॉन्गफुल है जो कि बेसिक स्ट्रक्चर के साथ खिलवाड़ कर रहा है तो वो क्या बोलता है, बोल दिया जाता है कि भाई ये जो संविधान है, ये जो चीज़ है वो इंडी अरे इनवैलिड है। अगर कोई स्टेट अपना संविधान बनाता है या फिर मतलब कानून बनाता है या फिर कोई ऑर्डर लेके आता है, अगर वो गलती है, किसी भी मौलिक अधिकार का हनन कर रहा है, बेसिक स्ट्रक्चर के साथ हनन कर रहा है, गलती कर रहा है, ठीक है, मतलब रॉन्गफुल है, जस्टिस वो प्रोवाइड नहीं कर रहा है, तो वो इनवैलिड घोषित कर दिया जाता है। यानी कि यहाँ पर जस्टिस मेन पावरफुल चीज़ें हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Division of power, division of power जैसा कि आप सब जानते हैं, डिवीजन ऑफ पावर के अंतर्गत जानेंगे कि किस प्रकार से क्या चीज़ें, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आगे मैं आपको बताने वाला हूँ कि कितने कितने टॉपिक पर स्टेट कानून बना सकता है, अपना काम कर सकता है, कितने कितने टॉपिक पर ये जो सेंट्रल है वो कानून बना सकता है। कुछ ऐसे भी टॉपिक हैं जिसमें बताया गया कि आप दोनों मिल करके मतलब कानून बना सकते हैं। तो यहाँ पर तीन मतलब ऐसे वो है पावर हैं जो कि आप बताया गया है यहाँ पर। फर्स्ट है यूनियन लिस्ट, सेकंड है स्टेट लिस्ट। यूनियन लिस्ट पे कौन कानून बनाएगा? सेंट्रल, ठीक है। और स्टेट लिस्ट पे कौन कानून बनाएगा? सो भी स्टेट है। साथ में कंकरेंट लिस्ट में क्या है? कंकरेंट लिस्ट में ये आप कॉमन लिस्ट भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये कॉमन होता है कि इसमें कोई भी अपना जो भी चाहे, ठीक है, वो क्या कर सकता है, वो अपना कानून बना सकता है। ये कॉमन लिस्ट होता है। और इसके अंतर्गत कोई भी मतलब कि चाहे तो स्टेट अपना कानून बना सकता है, चाहे तो अपना वो सेंट्रल अपना कानून बना सकता है, ठीक है, जिसके हिसाब से वो ठीक समझे, ठीक है। तो यहाँ पर यूनियन लिस्ट में यानी कि जो भी सेंट्रल है वो कुल सब सौ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिन पर वो अपना कानून बना सकता है, जबकि स्टेट इकसठ को ऐसे सब्जेक्ट हैं सिक्सटी वन जिस पे वो अपना मतलब कि कानून बना सकता है, जबकि फिफ्टी टू सब्जेक्ट ऐसे हैं, ठीक है, जिसमें कंकरेंट लिस्ट के अंतर्गत आती हैं, जिसमें ये जिसको आप हम जिसको मैंने बोला कि ये कॉमन है चीज़ें, जिसमें कोई भी चाहे स्टेट चाहे बना सकता है, चाहे तो अपना हम लोगों का सेंट्रल चाहे वो बना सकता है, ये कॉमन लिस्ट के अंतर्गत आ जाते हैं। और ये जो भी है जो कि मैंने आपको बताया दोहरी चीज़ें, जैसा कि मैंने आपको बताया स्टेट के अंतर्गत इस पॉइंट के अंतर्गत इसकी इस पॉइंट के अंतर्गत मैं जैसे कि मैंने आपको बताया कि स्टेट के अंतर्गत चीज़ें आ जाती हैं कि वहाँ पर विधानमंडल विधान परिषद हो जाता है और मतलब कि जो भी हमारा वो है मतलब सेंट्रल है उसके अंतर्गत क्या हो जाती हैं, राज्यसभा लोकसभा हो जाती हैं। तो यही इसके अंतर्गत है और कुछ नहीं है। जैसे कि कुछ यहाँ पर स्टेट के एग्जाम्पल भी दिए गए हैं, जैसे कि जम्मू कश्मीर आप देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश आप देख सकते हैं, यहाँ पर विधानमंडल विधान परिषद है, ठीक है। साथ में यहाँ पर कर्नाटक देख सकते हैं, तमिलनाडु तेलंगाना देख सकते हैं, लगभग सभी राज्य में है अपना एक अलग से उनको बता दिया गया है कि भाई आप अपने हिसाब से वर्क करिए। लेकिन कुछ ऐसे चीज़ें मतलब कुछ ऐसे मतलब कि राज्य हैं जो कि थोड़ा सा मतलब कि लफड़े में भी चलते हैं, जैसे कि वहाँ पे सिस्टम वहाँ पर रन करना नहीं ठीक होता तो केंद्र शासित प्रदेश उसको बना दिया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार की भी चीज़ें हैं। अब चलिए हम थोड़ा सा डिफरेंस देख लेते हैं, डिफरेंस क्या है, difference between the federalism of US and India के बीच में federalism क्या डिफरेंस है। तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट है, the constitution of US is rigid than the Indian constitution, यानी कि जो यूएस का जो भी संविधान है वो काफ़ी ज़्यादा कठोर है, किसके अपेक्षा, हम लोगों के India की अपेक्षा। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारा जो India में कुल जो भी संविधान है, हमारा संविधान में कुल 21 पार्ट्स हैं और 395 आर्टिकल्स हैं, ठीक है, और 10 शेड्यूल्स हैं, ये आप जानते हैं। जबकि आप देखेंगे यूएस का जो भी संविधान है, US constitution is very rigid, और यहाँ पर आप देखेंगे जो प्रोविज़न है अमेंडिंग, जो भी अमेंड करने का प्रोविज़न है, यानी कि संविधान में जो संशोधन करने का प्रोविज़न है वो बहुत ही हार्ड है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मतलब कि जो हमारा भी संविधान है उसमें कुल 94 टाइम अभी तक अमेंडमेंट हो चुका है, 94 टाइम अभी तक संशोधन किया जा चुका है। जबकि आप मतलब अमेरिका में देखेंगे केवल 27 टाइम मतलब 27 बार ही अभी तक संशोधन किया गया जा चुका है, जबकि India में 94 बार। तो इस वजह से हम लोग कह रहे हैं कि भाई जो India का जो भी संविधान है वो थोड़ा सा ईजी है, उसको संशोधन करना काफ़ी ईजी है, जबकि यूएस का संविधान का जो भी है उसको संशोधन करना थोड़ा सा कठिन है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर काफ़ी कम टाइम तक अभी तक संशोधन किया जा चुका है, ठीक है। तो फर्स्ट इसके बीच में डिफरेंस ये हो, हो गया। सेकेंड ये है कि सेकेंड ये है कि while the US, while the US, US has the president form of the government, India has the parliamentary form of government. जो इसके बारे में भी आप जानते हैं, जैसा कि यूएस में जो है वो क्या होता है, वहाँ पर राष्ट्रपति मेन पावरफुल होता है, जो प्रेसिडेंट होता है वहाँ का वो मेन पावरफुल होता है, जबकि India में जो कि हमारा प्रधानमंत्री है वो मेन पावरफुल होता है। तो इसके लिए जैसे कि India में मतलब सॉरी यूएस में अगर जो राष्ट्रपति है, प्रेसिडेंट है, वो मेन पावरफुल है और वहाँ पर वो सभी चीज़ सभी चीज़ें वर्क करता है, तो यहाँ पर हम उसको बोलते हैं प्रेसिडेंटी फॉर्म ऑफ government, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर प्रेसिडेंट सभी चीज़ों को गवर्न करता है, जबकि India में पार्लियामेंट के थ्रू सभी चीज़ें गवर्न होती है और उसमें क्या होता है, हमारा प्रधानमंत्री सभी चीज़ों को गवर्न करता है, इसलिए यहाँ पर पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ government कहा जाता है, ठीक है। Prime minister which cabinet exercise real power with the with the president being only nominal head. यहाँ पर जो होता है प्रेसिडेंट हमारा जो भी राष्ट्रपति होता है वो केवल नाम मात्र का होता है, ठीक है। तो इस प्रकार की चीज़ें हैं। ये सेकंड पॉइंट में यही बातें कही गई हैं कि जो यूएस का संविधान आप देखेंगे तो वहाँ पर क्या चीज़ें होती हैं, प्रेसिडेंटी फॉर्म ऑफ government चलता है, जबकि यहाँ पर हम लोगों के, अ, parliamentary form of government run होता है, ठीक है। और फोर्थ जो डिफरेंस है यूएस में और अप-, अप-, भारत में वो है डिफरेंट इन जुडिशरी सिस्टम, ठीक है, जुडिशरी सिस्टम बिटवीन यूएस और India. अब थोड़ा सा जुडिशरी सिस्टम को भी यहाँ पर हम लोग रिव्यू कर लेते हैं कि यूएस का जुडिशरी सिस्टम किस प्रकार से वर्क करता है और India का जुडिशरी सिस्टम किस प्रकार से वर्क करता है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जो यूएस है वो डेवलप्ड कंट्री के अं-, कंट्री के अंतर्गत आती है, इसके लिए वहाँ पर एडवांस जुडिशरी सिस्टम है। कौन सा सिस्टम है? एडवांस। वो एडवांस रूप से फटाफट केस को सॉल्व करते होंगे I think. और, um, the judicial system of India, जैसा कि आप सब जानते हैं India का जो भी जुडिशरी सिस्टम है, लॉ का जो भी सिस्टम है, हाउएवर रिपीटली डेवलपिंग, वो धीरे धीरे से ग्रो अप हो रहा है, ठीक है। जजेस in the US hold office as long, ठीक है, कैपेबल। वहाँ पर देखिए क्या होता है, वहाँ पर जो जज होते हैं वो जब तक चाहें, जब तक वो कैपेबल हैं तब तक वो परफॉर्म कर सकते हैं, बट ऐसा India में नहीं है। India में क्या होता है, जैसे कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो भी है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जो भी जजेस हैं उनकी एज डिसाइड कर दी गई है कि आप 58 के अगर आप हो जाएंगे तो आप रिटायर हो जाएंगे। और यहीं पर हाई कोर्ट की जो भी जजेस हैं उनको बोल दिया कि अगर आप 62 की एज को क्रॉस करेंगे तो आप रिटायर हो जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट वाले को बोल दिया कि भाई आप 65 अगर आप क्रॉस करेंगे तो आपको रिटायर कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार की डिफरेंस है यूएस के जुडिशरी सिस्टम में और हमारे जुडिशरी सिस्टम में India के, ठीक है। सेकेंड डिफरेंस है डिफरेंट इन सिटीजनशिप। जैसा कि आप सब जानते हैं कि यूएस क्या करता है, होल्ड करता है दोहरी नागरिकता को, जिसको हम लोग बोलते हैं डबल सिटीजनशिप।
ठीक है। और हमारा India कौन से, अ, सिटीजनशिप को अलाउ करता है, सिंगल सिटीजनशिप, यानी कि जो भारत के लोग हैं वही केवल भारत में रह सकते हैं, जबकि यूएस ऐसा नहीं करता है, वहाँ पे डबल सिटीजनशिप अलाउ करता है, यानी कि किसी अन्य देश के लोग भी वहाँ पर जा कर के रह सकते हैं, ठीक है। तो ये डिफरेंस है सिटीजनशिप में। अब यहाँ पर हम कंक्लूजन को देखते हैं। तो अभी तक आप लोगों ने ये जो सभी देखा, आप लोगों को वैसे भी, भी समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर जो सभी चीज़ें हैं, जो आपने यूएस को लेकर के देखा और India को लेकर के देखा, वो दोनों लगभग सिमिलर ही हैं, बहुत ज़्यादा डिफरेंस उसमें हमको, हम लोगों को देखने को नहीं मिलता, लेकिन फिर भी कुछ हद तक दोनों में डिफरेंस है, ठीक है। कुछ कुछ हद तक दोनों में डिफरेंस है, थोड़ा सा सिस्टम में डिफरेंस है, लेकर के चलने में डिफरेंस है, ठीक है, इस प्रकार के डिफरेंस है। तो यही सब चीज़ें यहाँ पर है। Thus it can be conclude that there are certain feature of federalism which are common to both India and US, कुछ ऐसे कॉमन है। ऑन द अदर हैंड, दूसरे तरफ अगर हम देखें तो India and US differ in many aspect related to the federalism character of their constitution. However both US, US and India federalism despite having limitation are by and large successful. तो यही छोटा सा डिफरेंस है, दोनों लगभग मतलब कि जो भी कैरेक्टरीज है दोनों फॉलो करते हैं, कुछ कुछ हद तक, कुछ कुछ हद तक मिलता है, कुछ कुछ हद तक नहीं मिलता है, ऐसी चीज़ें हैं। और इसी चीज़ को लेकर के वो अपने federalism को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं। तो ये था कि federalism किस प्रकार से मतलब कि यूएस और India में वर्क कर रहा है, क्या-क्या दोनों में डिफरेंस है। federalism कंट्री हमारा यूएस भी है और federalism कंट्री India भी है, और दोनों किस प्रकार से अभी ये वर्क कर रही है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम सब जानेंगे कि सें-, अ, सेंट्रल और स्टेट के बीच में रिलेशनशिप क्या है, ठीक है। Thanks for watching guys, bye bye, जय हिंद।
Fearless.